Find a quadratic polynomial the sum and product of zeros are. हमारे पास sum and product of zeros दे रखा है और फिर हमें क्या निकालना है, वो quadratic polynomial निकालना है। हम मान लेते हैं let, let alpha and beta are the zeros of polynomial. हमने उस polynomial के जीरोस जो हैं वो अल्फा एंड बीटा मान लिए। तो जो अल्फा प्लस बीटा है यानी कि सम जो है वो तो माइनस थ्री दे रखा है और जो प्रोडक्ट है वो यहाँ पर टू दे रखा है। तो हमने इसके लिए रिलेशन पढ़ा है कि polynomial कैसे निकाला जाता है। अब बोलेंगे polynomial is given by, वो हमें कैसे मिलेगा, k into P x is equal to k into x square minus alpha plus beta into x plus alpha beta. यहां पर वैल्यू रख देनी है। तो अल्फा प्लस बीटा की वैल्यू क्या है, अल्फा प्लस बीटा की वैल्यू है minus three of x plus two, यानी ये हो जाएगा के। अब यहां पर ये के है, के की आप कोई भी वैल्यू ले लो, जैसे वन लोगे तो यही आ जाएगा, टू लोगे तो टू मल्टीप्लाई हो जाएगा। मतलब के की जितनी वैल्यूज लेते जाओगे उतने आपको पॉलिनोमियल्स मिल जाएंगे कि जिनका sum and product of zeros ये होगा। मतलब आप ढेर सारे पॉलिनोमियल्स निकाल सकते हो जिनका सम ऑफ जीरोज और प्रोडक्ट ऑफ जीरोज ये होगा। बट कॉमन प्रैक्टिस यही है कि कोशिश की जाती है कि जो ये पहले वाली टर्म है ये वन ही बन जाए, मतलब सबसे सिंप्लीफाइड polynomial हमें मिले। तो हम यहाँ k की वैल्यू को वन ले लेंगे, k is equal to one, so px is equal to x square plus three x plus two is the required polynomial. ये हमारे पास क्या है, वो रिक्वायर्ड polynomial है। ये तो हो गया एक तरीका इसको करने का। एक और तरीका हम यहां पर यूज कर सकते हैं फॉर सॉल्विंग दिस क्वेश्चन। क्या कर सकते हैं जरा देखिए। हम मान लेते हैं let the polynomial Is P x is equal to a x square plus b x plus c. अगर मुझे कहीं से ये ए बी और सी मिल जाएं तो फिर मैं वो polynomial लिख पाऊंगा, कोई दिक्कत नहीं जाएगी। तो यहां पर इसके लिए सम ऑफ जीरोस जो है, आप यहां पे मान लो सम ऑफ जीरोस जो है वो किसके बराबर होगा, वो होता है माइनस बी अपॉन ए, और जो क्वेश्चन में आपको कितना दे रखा है minus three. And product of zeros क्या है आपके पास, प्रोडक्ट ऑफ जीरोस होता है सी अपॉन ए, जो दे रखा है आपको टू। इसके नीचे भी वन लिख सकते हो, इसके नीचे भी वन। अब ध्यान ये आपको रखना है कि यहां से कंपेयर करके आप ए बी सी की वैल्यू निकाल सकते हैं, बट एक चीज अपने माइंड में रखना कि यहां पर जो ए की वैल्यू है वो दोनों से सेम आनी चाहिए। यहां वन है और यहां टू है, तो यहां पर भी आप पहले टू डेनोमिनेटर में बनाएंगे, आफ्टर that compare करके वैल्यूज निकालोगे। तो ज़रा देखो यहां तो पहले से ही सेम दे रखा है, तो ए की वैल्यू आ गई वन और, um, बी की, यानी देखो यहाँ माइनस, इसको ही कंपेयर कर लेना, minus b is equal to minus three, so which implies कि बी जो है वो थ्री है, और जो सी की वैल्यू है वो है आपके पास टू। Now इन सब को आप फर्स्ट में रख दो तो polynomial मिल जाएगा, putting a b and c in first, तो polynomial हमारे पास क्या आ गया, this p x is equal to x square plus three x plus two. आप क्रॉस चेक कर लें कि दोनों में जो polynomial है वो सेम आया है। तो कोई सा भी मेथड जो आपको अपने हिसाब से कन्वीनियंट लगता है उसको आप यहाँ पर यूज कर सकते हैं एंड वैल्यूज फाइंड आउट कर सकते हैं।